Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास टेन का चैप्टर नंबर नाइन। इसमें कुछ समस्या हो गई थी, कुछ डेटा गलत हो गए थे, वो बुक में गलत दिए गए थे, जो मैंने बाद में ध्यान दिया तो मुझे भी लगा कि गलत है और बच्चों के कमेंट भी आए थे, इस वजह से ये वीडियो डिलीट कर दिया गया था। तो इसको आप एक बार दोबारा देख लीजिएगा। इसमें कुछ टेम्परेचर से कंसर्निंग जो क्वेश्चन थे उसमें थोड़ा सा फेरबदल किया गया है, तो आई होप सो इससे आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, फिर भी आप देख लीजिए। स्टार्ट करिए। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, भारत जनसंख्या का कितना प्रतिशत प्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर है? भारत जनसंख्या का कितना प्रतिशत प्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर है? तो कितना निर्भर है? चौवन पॉइंट छह प्रतिशत है। चौवन पॉइंट छह प्रतिशत कई जगह पे हमें इसी इन्हीं बुक में देखने को मिलता है जहां साठ प्रतिशत दिया हुआ है। तो देखिए, पहली बात तो दोनों ऑप्शन आएंगे नहीं, और अगर दोनों ऑप्शन आते हैं तो आपको चौवन पॉइंट छह प्रतिशत पर क्लिक करना है, ठीक है। और इनकेस अगर चौवन पॉइंट छह प्रतिशत ना आकर साठ प्रतिशत भी आता है तो वो भी आपके क्लिक किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के कुल सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी का कितना प्रतिशत कृषि से प्राप्त होता है? यानी भारत का जो टोटल जीडीपी है, टोटल सकल घरेलू उत्पाद है, उसका कितना प्रतिशत कृषि से प्राप्त होता है? तो ये कृषि से सत्रह पॉइंट चार प्रतिशत मात्र प्राप्त होता है, जबकि ये कितना है, चौवन पॉइंट छह प्रतिशत भाग कवर करती है, तो ये बहुत ही ज्यादा कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन करिए, भारत में कृषि को ऋतुओं के आधार पर किस प्रकार वर्गीकृत किया गया है? भारत में कृषि को ऋतुओं के आधार पर किस प्रकार वर्गीकृत किया गया है? तो हम जानते हैं, पढ़ते आ रहे हैं बचपन से, खरीफ, रबी और जायद, ये तीन प्रकार की फसलों के रूप में वर्गीकृत किया गया है ऋतुओं के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खरीफ की फसलों की बुवाई का समय होता है। खरीफ की फसलों की जो बुवाई होती है उसका समय कब होता है? तो वो आपका जून से जुलाई में होता है और ये अक्टूबर नवंबर में कटाई कर ली जाती है इन फसलों की। जून से जुलाई में खरीफ की फसलों को बोया जाता है और अक्टूबर नवंबर में काट लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खरीफ की मुख्य फसलें कौन-कौन सी हैं? खरीफ की मुख्य फसलें कौन-कौन सी हैं? तो खरीफ की जो मुख्य फसलें हैं, चावल, मक्का, बाजरा, मूंगफली, मूंग, उड़द, गन्ना, सोयाबीन जैसी फसलें हैं। ये सभी क्या है, खरीफ की फसलें कहलाती हैं। चावल, मक्का, बाजरा, मूंगफली, मूंग, उड़द, गन्ना और सोयाबीन, ये सभी क्या है, खरीफ की फसलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानसून की वर्षा पर सामान्यतः किस प्रकार की फसलें यानी खरीफ, रबी या जायद निर्भर करती हैं? मानसून की जो वर्षा होती है उस पर सामान्यतः कौन सी फसलें निर्भर करती हैं, खरीफ की, रबी की या जायद की? तो इसका आंसर है खरीफ की फसलें मानसून की वर्षा पर सामान्य तौर पर निर्भर करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रबी की फसलों की बुआई का समय होता है। रबी की जो फसल होती है उनका बुआई का समय कब होता है? तो रबी की जो फसलें होती हैं अक्टूबर नवंबर के महीने में बोई जाती हैं और मार्च अप्रैल में इनको काट लिया जाता है। अक्टूबर नवंबर माह में इनकी बुआई होती है और मार्च अप्रैल में इसको कटाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रबी की मुख्य फसलें कौन कौन सी हैं? रबी की मुख्य फसलें कौन कौन सी हैं? तो ये कौन कौन सी हैं? गेहूं, चना, जौ, तिलहन और तिलहन में अलसी और सरसों आती हैं। जीरा, धनिया, अफीम, ये सब गोली सभी कैसी हैं? ये सब रबी की फसलें हैं। गेहूं, चना, जौ, तिलहन, जीरा, धनिया, अफीम, ये सब गोल आदि ये सभी क्या हैं? रबी की फसलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जायद की फसलों की बुआई का समय होता है। जायद की जो फसलें होती हैं उनकी बुआई का समय क्या होता है? तो जायद की फसलों में फरवरी और अप्रैल माह में बोई जाती हैं और जून जुलाई में काट ली जाती हैं। फरवरी और अप्रैल के महीने तक, फरवरी से अप्रैल के महीने तक ये बोई जाती हैं और जून जुलाई में इनकी कटाई हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जायद की मुख्य फसलें कौन कौन सी हैं? जायद की जो मुख्य फसल है वो है तरबूज, लौकी, ककड़ी, खीरा। ये मुख्यतः हरी सब्जियां और जो चारे की फसलें हैं वो मुख्यतः जायद की उस फसलों के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में कृषि विधियों के उपयोग के आधार पर फसलों को किन भागों में वर्गीकृत किया गया है? भारत में कृषि विधियों के उपयोग के आधार पर फसलों को किन भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो ये आपकी खाद्यान्न, व्यावसायिक, बागानी और उद्यान फसलें हैं जो हैं। ये प्रकार टोटल चार प्रकार हैं कृषि विधियों के आधार उपयोग के आधार पर। खाद्यान्न जो खाई जाती हैं, व्यावसायिक जिनको कच्चे तौर पे, कच्चे माल के तौर पे जिन फसलों का यूज किया जाता है उनको व्यावसायिक फसलें कह दी जाती हैं, बागानी और उद्यान फसलें। इस तरह टोटल चार फसलें हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की जो मुख्य खाद्यान्न फसलें हैं वो कौन कौन सी हैं? भारत की जो मुख्य खाद्यान्न फसलें हैं वो कौन कौन सी हैं? तो आपकी चावल, गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा, जौ और दालें, ये सभी क्या हैं? भारत की मुख्य खाद्यान्न फसलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की व्यावसायिक, औद्योगिक या मुद्रादायिनी फसलें कौन सी हैं? देखिए, भारत की व्यावसायिक फसलें पूछी जाएं या औद्योगिक फसलें पूछी जाएं या मुद्रादायिनी फसलें पूछी जाएं तो आपको तीनों में ही एक ही जवाब देना है। ठीक है, और वो क्या है? गन्ना, कपास, जूट, तंबाकू और तिलहन, ये सभी क्या हैं? ये आपकी व्यावसायिक फसलें कही जाती हैं। गन्ना आपके मुख्य तौर पे जो आपके शुगर मिल्स हैं उसमें यूज होती है, कपास आपके कपड़े बनाने में होती है, जूट भी इसी में होती है, तंबाकू आपके बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनते हैं तंबाकू से, दवाइयाँ भी बनती हैं, और तिलहन आपकी जो तेल वगैरह की जो निकालने की जो है उनसे सब क्या है, ये सभी टोटल मिला के व्यावसायिक फसलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उद्यान फसलें किसे कहा जाता है? उद्यान फसलें जो होती हैं उन्हें किसे कहा जाता है? तो वो कौन कौन सी हैं? फल और सब्जियां जो होती हैं उनके उद्यान फसलें कहा जाता है। उद्यान फसलें किसे कहा जाता है? फल और सब्जियों की जो फसलें होती हैं उनको, फल व सब्जियों की फसल को उद्यान फसल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गेहूँ की फसल के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ हैं। गेहूँ की फसल के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ हैं। तो क्या अनुकूल परिस्थितियाँ हैं? उत्तरी भारत का समशीतोष्ण भाग 10 से 25 सेंटीग्रेड तापमान, यहाँ पर ही हम पिछली वीडियो में गलत कर दिया था। 10 से 25 सेंटीग्रेड का तापमान होता है, 25 से 75 सेंटीमीटर वर्षा होती है और हल्की दोमट और चिकनी मिट्टी में गेहूँ की फसल को उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वाधिक गेहूँ किन राज्यों में पैदा होता है? भारत में सर्वाधिक गेहूँ किन राज्यों में पैदा होता है? तो सर्वाधिक गेहूँ जो होता है पंजाब 21 परसेंट, हरियाणा छह पॉइंट सत्रह परसेंट, उत्तर प्रदेश में बत्तीस पॉइंट अड़सठ परसेंट गेहूँ पैदा होता है और अन्य जैसे मध्य प्रदेश, राजस्थान और बिहार में भी गेहूँ पैदा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में गेहूँ का उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? राजस्थान में गेहूँ का उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? तो राजस्थान में गंगानगर, हनुमानगढ़, अलवर, भरतपुर, जयपुर और कोटा, ये सभी क्या हैं, यहाँ पर गेहूँ का उत्पादन किया जाता है राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में गेहूँ उत्पादन की दृष्टि से विश्व में किस स्थान पर आता है? भारत में गेहूँ उत्पादन की दृष्टि से विश्व में किस स्थान पर आता है ये? तो भारत में, भारत जो है विश्व में तीसरे स्थान पर आता है और इससे पहले कौन है? चीन और अमेरिका में भारत से ज्यादा गेहूँ पैदावार होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चावल की फसल के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ हैं। चावल की फसल के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ क्या हो सकती हैं? उष्णकटिबंधीय भागों में पैदा होता है एक तो ये, तापमान 19 से 27 सेंटीग्रेड होता है, वर्षा 75 से 200 सेंटीमीटर के मध्य होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चावल की फसल हेतु किस प्रकार की मिट्टी उपयुक्त मानी जाती है? चावल की फसल हेतु किस प्रकार की मिट्टी को उपयुक्त माना जाता है? तो चावल के लिए नदी घाटी क्षेत्र की जो दोमट और कछारी मिट्टी है वो चावल की फसल के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मानी जाती है। नदी घाटी क्षेत्र की जो दोमट और कछारी मिट्टी है उसको चावल की फसल के लिए उपयुक्त माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चावल की फसल को मौसम के अनुसार कितनी बार उगाया जाता है? चावल की फसल को मौसम के अनुसार कितनी बार उगाया जाता है? तो ये आपका कितनी बार उगाया जाता है? तीन बार उगाया जाता है। और पहली जो होती है मानसून कालीन फसल होती है उसको अमन कहा जाता है, शीतकालीन फसल को ओस कहा जाता है और बोरो यानी ग्रीष्मकालीन फसल। ठीक है, तो ये तीनों समय तीनों मौसम में मुख्य तौर पे उगाई जाती है, मानसून कालीन में भी, शीतकालीन में भी और ग्रीष्मकालीन में भी, और क्रम से इसको अमन, ओस और बोरो कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चावल की खेती को वर्ष भर पैदा होने पर भी खरीफ की फसल क्यों कहा जाता है? देखिए आपने देखा इसमें तीन ग्रीष्मकालीन में भी हो रही है, मानसून कालीन में भी हो रही है और आपके शीतकालीन में भी हो रही है, लेकिन फिर भी इसको ऐसा क्यों कहा गया कि ये खरीफ की फसल है, जब खरीफ की फसल कौन सी होती है? सामान्यतः में मानसून पर निर्भर। तो इसका मतलब क्या हो गया, मानसूनी फसल जो अमन है वो सर्वाधिक यानी छियासी परसेंट होती है और इसी वजह से छियासी परसेंट जो चावल है वो मानसून में होते हैं, इस वजह से इसको खरीफ की फसल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में किन राज्यों में मुख्यतः चावल की खेती की जाती है? भारत में किन राज्यों में मुख्यतः चावल की खेती की जाती है? तो भारत में जो खेती की जाती है पश्चिम बंगाल में 15.22 प्रतिशत, आंध्र प्रदेश में 14.3 प्रतिशत, उत्तर प्रदेश में 11.78 प्रतिशत, उड़ीसा में 9.2 परसेंट, बिहार में आठ परसेंट, तमिलनाडु में 8.2 परसेंट, मध्य प्रदेश में 8.1 परसेंट खेती की जाती है और अन्य असम, छत्तीसगढ़, झारखंड, महाराष्ट्र, पंजाब आदि में भी इनको उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में चावल उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? राजस्थान में जो चावल उत्पादन है वो किन जिलों में किया जाता है? तो ये आपके गंगानगर, हनुमानगढ़, कोटा और बूंदी जिलों में सामान्य तौर पर देखने को मिलता है। गंगानगर, हनुमानगढ़, कोटा और बूंदी जिलों में चावल उत्पादन देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चावल उत्पादन में भारत का विश्व में किस स्थान पर आता है? चावल उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो आपका द्वितीय स्थान पर है। इससे ज्यादा पैदावार चीन के अंदर होती है, तो चीन इसमें प्रथम स्थान पर है और द्वितीय स्थान पर भारत होता है विश्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में खरीफ की फसलों में सर्वाधिक किस फसल का उत्पादन किया जाता है? भारत में खरीफ की फसलों में सर्वाधिक किस फसल का उत्पादन किया जाता है? तो चावल और मक्का का सर्वाधिक उपयोग किया जाता है, सर्वाधिक पैदावार की जाती है और जिसमें चावल भी प्रथम है और मक्का द्वितीय स्थान पर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मक्का किस प्रकार की फसल है? मक्का जो है वो किस प्रकार की फसल है? तो मक्का खरीफ की फसल है, खाद्यान्न फसलों के अंतर्गत भी आता है और ये औद्योगिक फसल के अंतर्गत भी आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मक्का का उपयोग औद्योगिक फसल के तौर पर किस प्रकार के उद्योगों में प्रयोग किया जाता है? जो उसका औद्योगिक रूप से जो प्रयोग किया जाता है वो किस प्रकार की इंडस्ट्रीज में किया जाता है? तो ये जो स्टार्च और ग्लूकोज जो निर्माण करती हैं, इस प्रकार के उद्योगों में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मक्का की फसल किसके द्वारा सर्वप्रथम भारत में आई थी? मक्का की जो फसल है भारत में सर्वप्रथम कहाँ से आई थी? तो ये पुर्तगाली लेके आए थे सत्रहवीं सदी के अंदर। सत्रहवीं सदी में पुर्तगाली द्वारा मक्का को भारत लेके आया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मक्का की फसल हेतु किस प्रकार की परिस्थितियां अनुकूल होती हैं? मक्का की फसल हेतु किस प्रकार की परिस्थितियां अनुकूल होती हैं? तो ये आपकी पंद्रह बारह से पैंतीस सेंटीग्रेड तापमान इसके लिए जरूरी होता है, पचास से सौ सेंटीमीटर वर्षा, नाइट्रोजन युक्त गहरी मिट्टी जिसमें जल निकासी पर्याप्त मात्रा में हो, इस प्रकार की मिट्टी, इस प्रकार की परिस्थितियां मक्का के लिए अनुकूल होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक मक्का उत्पादन किन राज्यों में किया जाता है? भारत में सर्वाधिक मक्का उत्पादन किन राज्यों में किया जाता है? तो सर्वाधिक उत्पादन देखिए आंध्र प्रदेश में 19.3 प्रतिशत, कर्नाटक में 16.78 प्रतिशत, राजस्थान में 10.34 प्रतिशत, उत्तर प्रदेश में 10 प्रतिशत, गुजरात में 7 प्रतिशत किया जाता है और मध्य प्रदेश और पंजाब में भी मक्का का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किन जिलों में मक्का उत्पादन किया जाता है? राजस्थान का जो है उसमें किन जिलों में मक्का उत्पादन किया जाता है? तो आपका कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़, अजमेर, गंगानगर और हनुमानगढ़, ये सभी जिले ऐसे हैं जहां पर मक्का उत्पादन देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का मक्का उत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान है? भारत का जो मक्का उत्पादन है उसमें कौन से स्थान पे आता है? तो ये दसवें स्थान पे आता है। उत्पादन कम होने के कारण इसका निर्यात नहीं किया जाता। मक्का का उत्पादन बहुत कम होता है आवश्यकता के अनुसार, तो इस वजह से इस फसल का निर्यात नहीं किया जाता है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाजरा फसल का उपयोग किस प्रकार किया जाता है? बाजरा फसल का उपयोग किस प्रकार किया जाता है? तो बाजरा जो है उसको खाद्यान्न और चारा दोनों के लिए उपयोग प्रयोग किया जाता है। बाजरा फसल का उपयोग खाद्यान्न फसल के तौर पर और चारे हेतु किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाजरा की खेती किस प्रकार की जलवायु में की जाती है? बाजरा की जो खेती है वो किस प्रकार की जलवायु में की जाती है? आपको पता है बाजरा सबसे ज्यादा राजस्थान में होता है, तो यहाँ का मौसम और यहाँ की जलवायु कैसी है उसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं। गर्म और शुष्क जलवायु में बाजरा की खेती की जाती है और जून से अक्टूबर के मध्य इसकी खेती सर्वाधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाजरा की खेती हेतु कितनी वर्षा वाले क्षेत्र उपयुक्त होते हैं? बाजरा की जो खेती होती है उसके लिए कितनी वर्षा वाले क्षेत्र उपयुक्त होते हैं? तो ये आपका 40 से 60 सेंटीमीटर वर्षा ही इसके लिए चाहिए होती है और 25 से 35 सेंटीग्रेड तापमान इसके लिए उपयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किन राज्यों में बाजरा फसल का उत्पादन सर्वाधिक किया जाता है? भारत में किन राज्यों में बाजरा फसल का उत्पादन सर्वाधिक किया जाता है? तो वे आपके राजस्थान में बयालीस प्रतिशत, महाराष्ट्र में बीस प्रतिशत, गुजरात में बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत, उत्तर प्रदेश में ग्यारह प्रतिशत फसल की जाती है और अन्य आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और पंजाब आदि में भी इसका उत्पादन किया जाता है। तो इस चीज से आप समझ गए होंगे कि राजस्थान में इसमें बाजरा सबसे ज्यादा कहाँ होता है भारत के अंदर? राजस्थान में। और विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में बाजरा उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? राजस्थान में जो बाजरा उत्पादन है वो किन जिलों में किया जाता है? तो राजस्थान उत्पादन राजस्थान में जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, सीकर, गंगानगर, सीकर, झुंझुनू, अलवर, जयपुर और जालौर में बाजरा का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत बाजरा उत्पादन में विश्व में किस स्थान पर आता है? इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। भारत बाजरा उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पर आता है। ठीक है, तो बच्चों इसी के साथ आपका इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूं। नेक्स्ट पार्ट के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू।